सिर्फ चार दिन खालो, चार दिन में ही इतनी जबरदस्त ताकत भर देगा इन उसका कि 80 साल का इंसान भी कबड़ी खेलेगा, जो वाइंट पेन और सरीर की कमजोरी बिलकुल जड़ से खतम हो जाएगी और आपको पूरी जिंदगी कभी कोई भी विमारी नहीं लगेगी, न एक कली हमारे सरीर को बहुत त्रहें की बीमारियों से बचा कर रखती हैं, ये आपके खाने का स्वाद ही नहीं बढ़ाती, बलकि आपकी सेहत के लिए एक चमतकारी ओस्ती हैं, दोस्तो अगर आप इसकी सरफ एक कली का सेवन हर रोज सुबे खाली पेट करते हैं, तो यह आ आपके सरीर के लिए किसी अमरित से कम नहीं हैं, दोस्तो आयूरुवेद में लसुन के लिए कहा जाता है कि इसके सेवन से आप हमेशा जवान बने रहेंगे, आपकी उमर बढ़ने की प्रकिरिया इससे रुक जाएगी, साथ ही यह कई बीमारियों में जैसे बवासी, कबज कान का दर्थ, ब्लड पैसर, भूक बढ़ाने, मोटापा, हार्ट ब्लोकेस और डाइबटिज आदी बीमारियों में इसका प्रयोग बहुत अधिक जमतकारी हैं, दोस्तो यह कई बीमारियों की रोक थाम तथा उपचार में बहुत अधिक परभावी हैं, जब आप कुछ भ लसुन खाने से यह और भी अधिक परभावी हो जाती हैं, इसके इस्तमाल से जो सरीर के जो किटानू हैं वो खतम हो जाते हैं, तथा लसुन की सकती से वे आपकी सरीर की रक्सा करते हैं, रक्सा करने वाला बैक्टिरिया आपके सरीर में उत्पन होता है, इससे बैक्टिरि फाइदों के बारे में फेपणों की बीमारी के लिए दोस्तों यदि आपको फेपणों से जुड़ी कोई भी बीमारी है तो आप ये अरक अपने घर पर बनाएं 200 ग्राम लसुन, 700 ग्राम ब्राउन सुगर और एक लिटर पानी पानी को लसुन के साथ उबालें और फिर इसमें सक्कर मिलाएं और दिन में तीन चमच इसका सेवन करें दोस्तों आप देखेंगे कि आपकी फेपणों की विमारी बिलकुल सही हो जाएगी हाई बीपी से बचाए कई लोगों का मानना है कि लसुन खाने से हाईपर टेंसन के लक्षनों में अरा मिलता है और यह बात बिलकुल सही भी है यह नैकेवल रक्त के प्रवहा को नीमित करता है बलकि यह हाड़े से समंदे समस्याओं को भी दूर करता है तथल लीवर और मुत्राश्य को भी सिर्चारू रूप से काम करने के लिए मददकार है दोस्तों यदि आप लसुन की एक कली को हरोज सुबह खाली बेट खाते हैं तो इससे ना तो आपको कभी हाइबीपी होगा और ना ही आपके सरीर में जो यह बैड कोलोस्टोल बहुत अधिक बढ़ जाता है वो समस्या आपको कभी आएगी और दोस्तों जब आपको कोलोस्टोल की समस्या नहीं होगी तब ना तो आपको हार्ट ब्लोकेज होगा और ना ही आपको हार्ट अटेक आएगा यानि यह हाई बीपी, कोलोस्टोल, हार्ट ब्लोकेज और हार्ट अटेक की समस्या का इलाज कर देगी और इसके साथ में आपके सरीर के खून को पतला करने का काम भी करेगी जिससे आप बहुत रहेगी जो खून की ये गाड़े होने के काण बहुत सारी बीमारियां खासकर कोलोस्टोल की बीमारियां हमारे सरीर में लगती हैं आप उन सब से बचे रहेंगे या जो ब्लोकेज की समस्याएं होती है तपेदिक, तपेदिक में भी लाब करी है लसुन का सेवन दोस्तो तपेदिक में आप लसुन के इस उफचार को अपनाएं एक दिन में लसुन की एक पूरी गांट खाएं इसे कुछ बागों में बाट लें आपको जिस प्रकार भी पसंद हो इसे खाएं यदि आप इसे कच्चा खासकते हैं तो कच्चा खाएं यदि आप इसे भून कर खासकते हैं तो भून कर खाएं दोस्तो इससे आपको चमतकारी कर जैल्ट दिखाई देंगे और आपकी ये समस्या बिलकुल दूर हो जाएगी डाइरिया दूर करे, पेट से समंदित समस्या हो जैसे डाइरिया आदी के उपचार में भी लसुन बेहद अधिक परभावी है कुछ लोग तो यह भी दावा करते हैं कि लसुन तंतरिकाओं से समंदित बीमारियों के उपचार में भी बहुत अधिक परभावी है लेकिन दोश्तों मैं आपको बता दू कि यदि आपको पेट स्जुड़ी कोई भी बीमारी है जैसे आपका पाचंतंतर कमजोर है या आपको खाया पिया आपके सरीर में नहीं लगता या आपको कबज पेट में गैस या एसिडिटी की समस्या है तब हर रोज सुबे खाली पिट एक आप कच्ची लसुन का सेवन करें एक कच्ची लसुन की कले को चबा कर खई इससे आपकी पेट जुड़ी हरत रहें की बीमारी का इलाज हो जाएगा आपका पाचंतंतर मजबूत होगा कबज गैस और एसिडिटी की समस्या आपको नहीं होगी अस्थमा रोग के लिए लसुन सवसंतंतर के लिए भी बहुत अधिक लाबकारी है यह तपेदि, अस्थमा, नीमोनिया, जुखाम, ब्रोकैंटिस, पुरानी सर्दी, फेपड़ों में जमाओ तथा कप आधिकी रोक थाम के लिए एक बेहद अधिक परभावी उपचार है दांत दर्द के लिए अगर आपके दांत में दर्द हो रहा हो तो लसुन की एक कली आपके लिए बहुत अधिक फाइदयमन साबित होगी इसमें एंटि-बैक्ट्रियल और दर्द निवारक गुन होते हैं जो आपको इस दांत के दर्द से रहा दिलाते हैं इसके लिए इसका एक कली पीसकर दांत के दर्द वाली जिगह बराप लगा दे वैकल्पिक उपचार दोस्तो जब भी आपको अपने सरीर को डिटोक्सिफाई करने की जरूरत होती है तो दोस्तो लसुन एक बहुत अधिक कारगर उपचार है दोस्तो आप यह इतना अधिक सक्तिसाली है कि यह आपके सरीर के परजीवों और कीरों से आपको बचाता है और बहुत सारी बीमारीओं से आपको बचाकर रखता है यानि कि आपके पूरे सरीर को डिटोक्स करने का काम करता है डायबटीज की बीमारी के लिए दोस्तो यदि आपको सुगर की बीमारी है या फिर आप इस सुगर की बीमारी के जो भी कॉम्पिलकेशन है आप उनसे बचना चाहते हैं जैसे कि इसके कान आपको लीवर के रोग हो जाते हैं हार्ट से जुड़े रोग हो जाते हैं पाचनतंतर से जुड़े रोग हो जाते है तो दोस्तो तब भी लसुन का सेवन आपके लिए बहुत अधिकारगर है क्योंकि आप एक लसुन की कली का सुबह खाली पेट सेवन करके इस अपने diabetes की बीमारी को control में रख सकते हैं और इस बीमारी के जो भी complication है आप उन सब से भी बचे रहते हैं नसो में जनजनाट दोस्तो यदि आपकी नसो में जनजनाट रहती हैं तब आपको लसुन का सेवन हारो सुबह खाली पेट करना चाहिए और यदि आप ऐसा करेंगे तो इससे आपकी यह समस्या दूर हो जाएगी भूक को बढ़ाए दोस्तो यदि आपको पेट से जुड़ा कोई भी रोग नहीं होगा और आपका पाचन दंतर मजबूत होगा तब आपको भूक प्रोपर लगेगी और जो आप खाएंगे वो आपके सरीर में ही लगेगा जोडों का दर्द, गठिया का दर्द, या घुट्मों का दर्द दोस्तो यदि आपको किसी भी तरह के दर्द की समस्या है तब भी दोस्तो लसुन आपके लिए बहुत अधिक कारगर है तब आप एककली लसुन का सेवन सुबे खाले बेटकने और लसुन का तेल बनाकर जहां पर भी आपको दर्द है वहाँ पर मसाज करें दोस्तो आप देखेंगे कि आपका जो दर्द है वो चुमंतर की तरहें गायब हो जाएगा और लसुन का तेल बनाने की विदी हमने पहले आपको बताईए कि आप कैसे लसुन का तेल अपने घर पर ही बना सकते हैं अब दोस्तों ये तो हो गए लसुन खाने के फाइदे अब जानते हैं इससे जोड़े कुछ सावधानी दोस्तों आपको लसुन का सेवन भी अधिक मातरा में नहीं करना चाहिए और यदि आपको लसुन से किसी भी तरह की कोई अलर्ची है तब आपको लसुन का सेवन नहीं करना चाहिए तो दोस्तों यदि आप भी लसुन का एक कली का सेवन हर रोज करेंगे तब आप अपने सरीर को बिलकुल निरोगी बना देंगे तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो अगर आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लिस लाइक और शेयर जरूर कीजी इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजी और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजी ताकि आपको ह आमारी सबी आने वाले वडियो की नोटिफकेशन आती रहे धन्यवा दोस्तों